Hello students, welcome to Rhombus Education. क्या हाल चाल है आप सभी का? बढ़िया ही हैं आप, यही आशा करता हूं मैं आपसे। और स्टडी को लेकर के भी आपसे यही होप करता हूं कि आप बढ़िया से स्टडी कर रहे हैं। और हम ca foundation की लॉ के लिए जो हमारा टॉपिक चल रहा है Indian Contract Act 1872, जिसमें फर्स्ट यूनिट हम डिस्कस कर रहे हैं nature of contract, उसको आप जितना हम मैटर पढ़ते जा रहे हैं आप साथ साथ में उसको रिवाइज करते जा रहे हैं। जितने केसेस हमने कवर किए हैं वो सब आपने विद डिसीजन आपको लर्न हो चुके हैं। तो यही आपसे होप है। देखिए, revision is must, without revision हम कुछ गेन नहीं कर सकते। तो आप लोग एक थियोरी सब्जेक्ट है, आप लोग रिवीजन अपनी जारी रखिए, साथ साथ में जितना पढ़ाया जाता है, पीछे जितना पढ़ाया जा चुका है सारा मैटर साथ साथ में कवर करिए, तभी हमें बेनिफिट होगा। सिर्फ क्लास लगाने से बेनिफिट नहीं होगा। यहाँ पर एक बार कंसेप्ट क्लियर है, उसके बाद आपकी रिवीजन पर बेस्ड है कि आप कितना और गेन कर रहे हैं और कितना आपके माइंड में वो चीज़ सेट हो रही है। तो चलिए अब हम चलते हैं कि हमने लास्ट क्लास में कहाँ तक पढ़ा था, उस पर बात करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो हमने लास्ट क्लास में जो टॉपिक लिया था वो टॉपिक क्या था हमारा, हम पढ़ रहे थे legal rules regarding a valid acceptance. ठीक है, acceptence टॉपिक हमने स्टार्ट किया था और हम लीगल रूल्स देख रहे थे कि एक वैलिड acceptence बनाने के लिए क्या-क्या लीगल रूल्स हो सकते हैं। तो हमने कुछ पॉइंट्स इसमें डिस्कस कर लिए थे और एक केस, आपको नया केस यहाँ पर अपनों ने डिस्कस किया था, बुल्टन वर्सेस जोन्स। कौन सा केस? बुल्टन वर्सेस जोन्स का केस हमने डिस्कस किया था। और उसके अलावा कुछ पुराने जो केसेस हमने डिस्कस किए थे, कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी वाला, ठीक है, वो यहाँ पर हमें केस मिला था। एक केस हमने और डिस्कस किया था, Brogden versus Metropolitan Railway Company. Alright, चलिए इसके अलावा अब आगे हमने कुछ पॉइंट्स इसके डिस्कस कर लिए थे, जैसे कि हमने डिस्कस किया था इसमें acceptance can be given only by the person to whom offer is made. ये पॉइंट क्लियर हो चुका था कि acceptence वही दे सकता है जिसको ऑफर दिया जाता है। Acceptance must be absolute and unqualified, मतलब acceptence वो ही वैलिड होगी जिसमें कि कोई कंडीशन इंक्लूड ना हो। The acceptance must be communicated. अगर आपने acceptence दे दिया है किसी ऑफर के बदले में बट आपने उसको कम्युनिकेट नहीं किया है तो वो वैलिड acceptence नहीं होगा, वहां पर acceptence हुआ माना ही नहीं जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, acceptance must be in the prescribe mode. और acceptence क्या होनी चाहिए? एक प्रिस्क्राइब मोड में होनी चाहिए। अगर कोई स्पेसिफिक प्रिस्क्राइब, अगर कोई स्पेसिफिक मोड बताया गया है तो उसके अंडर होनी चाहिए, अदरवाइज रीजनेबल मोड को फॉलो किया जाना चाहिए। उसके बाद टाइम, टाइम को लेकर के हमने बात की थी कि जो acceptence है वो एक मतलब अगर कोई स्पेसिफिक टाइम बताया गया है तो उस स्पेसिफिक टाइम में होनी चाहिए, और अगर कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं है तो किसमें होनी चाहिए, acceptence. Acceptence रीजनेबल टाइम में होनी चाहिए अकॉर्डिंग टू गुड्स या जिस भी फील्ड में हम Contract कर रहे हैं उसके अंडर में। उसके बाद mere silence is not acceptence, की जो साइलेंस है वो acceptence नहीं मानी जा सकती है। सो, इसके रिलेटेड हमने एक केस हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। The case was, the case was okay okay okay, तो ये पॉइंट हमारा रहता है यहाँ पर। All right all right all right all right, ठीक है ठीक है ठीक है। हमने invitation to offer last class में किया था, उसके अलावा हैरिस वर्सेस एंड निकर्सन का केस किया था, और एक हमने टाइम रिलेटेड ये पॉइंट डिस्कस किया था। ओके ओके स्टूडेंट्स, चलिए तो हमें ये पॉइंट यहाँ पर डिस्कस करना है कि mere silence is not acceptance, ठीक है। तो चलिए इस पर हम बात करते हैं। देखिए एक केस है, वो केस क्या है थोड़ा सा देखिएगा, इधर फोकस करिए। केस का जो नेम है वो है फेल्थ हाउस वर्सेस बिंडले। क्या है केस का name? Felthouse versus Bindley, ठीक है। अब इस केस में देखिए क्या है, इसको अपने जनरल लैंग्वेज में पहले समझने की कोशिश करते हैं, फिर वहाँ पर जो फैक्ट्स हमें प्रोवाइड करवाए हुए हैं उन फैक्ट से हम इस केस को समझ लेंगे। तो जनरल में हम इसको समझते हैं, जैसे कि कोई ए नाम का पर्सन है, कोई ए नाम का पर्सन है, उसने कोई बी नाम के पर्सन को ऑफर दिया, उसने बी नाम के पर्सन को ऑफर दिया कि मैं तुम्हें अपनी कार बेचना चाहता हूँ in seven lakh rupees, in seven lakh rupees, I want to sell my car in seven lakh rupees. Okay, अब बी ने तब कुछ भी नहीं कहा उसको लेकर के, बी ने कोई जवाब नहीं दिया, ठीक है। अब बी को लगा कि यार मतलब ये कार है, ठीक है, यहाँ पर अपने देखते हैं कार बना करके बनती है क्या हमसे, ठीक है। चलिए फॉर एग्जाम्पल को याद रखने के लिए हमने यहाँ पर कार बनाई है, ठीक है, और होपफुली कि अच्छी ही बनेगी कार हमसे, ठीक है। ओके, थोड़ा सा यहाँ पर, ठीक है, तो हमने ये क्या बनाई है, कार बनाई है, और ये कार बेचना चाहता है ए बी को, ये कार बेचना चाहता है कौन, ए बी को। तो उसने ये कार के लिए सात लाख रुपए बोले और बी को लगा कि यार मेरी जेब में तो अभी सात लाख रुपए है ही नहीं, मेरी जेब में अभी सात लाख रुपए नहीं है। कुछ इसी तरह का ये केस है, इसको जनरल में समझिएगा। जनरल में इसलिए लेकर के चल रहे हैं ताकि आपको ये केस याद रखने में आसानी हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर बी ने कहा कि मेरे पास तो इतने पैसे नहीं हैं, तो बी ने उस ऑफर को लेकर के कुछ भी नहीं कहा, ठीक है। लेकिन ए ने वहां पर एक बात कह दी कि आने वाले सात दिन में, आने वाले सेवन डेज में अगर तुमने कोई भी जवाब नहीं दिया तो मैं ये समझ लूंगा कि तुमने मेरे ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया है। आने वाले सात दिन में अगर तुमने कोई भी जवाब नहीं दिया तो मैं ये समझ लूंगा कि तुमने मेरे ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर पॉइंट ये निकल करके आता है कि बी ने तब कोई भी जवाब नहीं दिया और आने वाले सात दिन में भी उसने कोई जवाब नहीं दिया, आने वाले सात दिन में भी उसने कोई जवाब नहीं दिया और ए ने उस पर केस फाइल कर दिया कि मैंने इसको ऑफर दिया था और इसने acceptence दे दी थी और अब ये Contract क्या बन जाना चाहिए, वैलिड बन जाना चाहिए। लेकिन डिसीजन क्या आया, डिसीजन यही पॉइंट आया स्टूडेंट्स जो हमारे सामने लिखा हुआ है कि mere silence is not acceptance, कि जब तक जिसको ऑफर दिया गया है, जो ऑफरी है, जब तक वो अपने खुद से कह करके हमें acceptence नहीं देता है तब तक हम उसे acceptence नहीं मान सकते हैं। It means mere silence is not acceptance, कि किसी की चुप्पी को उसकी acceptence नहीं माना जा सकता है। The acceptance of an offer can not be implied, कि जो acceptence है वो इम्प्लाइड फॉर्म में नहीं हो सकती है। इम्प्लाइड क्या होता है, जिसके अंदर की बाय एक्शन हम समझ जाते हैं कि ये Contract हो गया है, जैसा कि होटल में खाना खाना, ठीक है, या फिर बोर्डिंग का एग्जाम्पल हो गया कि लोकल बसेस चल रही है, ट्रांसपोर्टेशन का एग्जाम्पल हो गया, हम बस के वहाँ चौक पर खड़े हैं जहाँ से बसेस आती जाती है, बस आई है जिस एरिया में हमें जाना, हम चढ़ गए तो वहाँ पर हमारा ऑटोमेटिकली वहाँ पर Contract हो गया। तो ये सारे क्या होते हैं, इम्प्लाइड Contract होते हैं। तो जो acceptence है वो इम्प्लाइड फॉर्म में नहीं हो सकती है। From the silence of the offeree or his failure to answer unless the offeree has in any previous conduct indicated that his silence is the evidence of acceptance। ठीक है, अब देखिए केस लॉ क्या था फेल्थ हाउस वर्सेस बिंडले का। एफ जो कि अंकल है, offered to buy his nephew's horse, उन्होंने ऑफर किया कि वो अपने नेफ्यू का घोड़ा खरीदना चाहते हैं for thirty pound, saying if I hear no more about it it I shall consider the horse mine at thirty pound. उन्होंने कहा कि अगर मैंने कुछ भी नहीं सुना तो इसका मतलब मैं ये मान लूँगा कि ये जो है घोड़ा वो थर्टी पाउंड में मेरा हो गया। The nephew did not reply, nephew ने कोई भी रिप्लाई नहीं दिया टू एफ एट ऑल, बिल्कुल भी एफ को। He told his auctioneer B to keep the particular horse out of sale of his farm stock as he intended reserve it for his uncle. Okay, उसने कहा कि मतलब इसको अलग से रख दो क्योंकि ये घोड़ा उसने अपने अंकल के लिए रखा हुआ। By mistake the auctioneer sold the horse, और ऑक्शन, उसका जो ऑक्शनियर था उसने बाय मिस्टेक उस घोड़े को क्या कर दिया, सेल कर दिया। उस घोड़े को क्या कर दिया, सेल। और F sued him for conversion of his property, और एफ ने जो है अपने नेफ्यू पर केस कर दिया कि वो घोड़ा उसकी प्रॉपर्टी था और उस पर कन्वर्जन के लिए, उसकी प्रॉपर्टी के कन्वर्जन के लिए कि उसने उससे बिना पूछे किसी और को बेच दिया, तो उसने उसके लिए उस पर केस कर दिया। F could not succeed as his nephew had not communicated the acceptance to him. और जो एफ है वो केस नहीं जीत पाया, किस कारण से, क्योंकि उसके नेफ्यू ने अपनी एक्सेप्टेंस उस तक कम्युनिकेट ही नहीं की थी। क्योंकि जब उसने कहा था उसको वो घोड़े के लिए, तब उस टाइम पे if I hear no more about it I shall consider the horse mine at thirty pound. उसने कहा था कि अगर मैंने कुछ भी नहीं सुना तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि ये घोड़ा जो है वो थर्टी पाउंड में मेरा हो जाएगा। लेकिन उस टाइम पे एफ ने कुछ भी, सॉरी, जो नेफ्यू था उसने कुछ भी रिप्लाई नहीं दिया था एफ को, ठीक है। तो जो एक्सेप्टेंस है वो साइलेंस में नहीं मानी जा सकती है। एक्सेप्टेंस के लिए ये ज़रूरी है कि उसको क्लियर फॉर्म के अंदर, एब्सोल्यूट एंड अनक्वालिफाइड फॉर्म के अंदर कम्युनिकेट किया जाए, तब ही वो एक्सेप्टेंस मानी जाएगी। तो यही केस था बिल्कुल, इसको जनरल में हमने वहाँ पर डिस्कस किया था स्टूडेंट्स कि ए बी को अपनी कार बेचना चाहता और कहा कि अगर आने वाले सात दिन में तुमने रिप्लाई नहीं दिया तो वो समझ लेगा कि ये कार मेरी हो गई। तो ऐसा नहीं होता है, एक्सेप्टेंस के लिए कम्युनिकेट करना जरूरी होता है। तो होपफुली आपको पॉइंट ये क्लियर हो चुका है। Okay, now we move to seventh point, acceptance by conduct or implied acceptance. Section 8 of the Act lays down that the performance of the conditions of a proposal or the acceptance of any consideration for a reciprocal promise which may be offered with the proposal constitute an acceptance of the proposal. मतलब अगर हम कोई एक्शन करके किसी को कुछ एक्सेप्टेंस दे रहे हैं, वही इंप्लाइड वाली बात यहाँ पर की जा रही है कि section 8 of the act lays down that the performance, performance of the conditions, कि अगर हमारे सामने एक्सेप्टेंस को लेकर के कोई कंडीशंस रखी गई हैं और हमने उनको वहां पर पूरा कर दिया है of a proposal or the acceptance of any consideration for a reciprocal promise which may be offered with the proposal constitute an acceptance of the proposal. This section provides the acceptance of the proposal by conduct as against other modes of acceptance, that is verbal or written communication. इसके अलावा जो दूसरा मोड होता है एक्सेप्टेंस का वो क्या होता है, या तो हम बोल करके एक्सेप्टेंस देते हैं और या फिर रिटन फॉर्म में एक्सेप्टेंस देते हैं। और एक हमारे पास कौन सा होता है, इम्प्लाइड फॉर्म होता है, जिसके अंदर की by conduct by action we give acceptance to other party.
Therefore, when a person performs the act intended by the proposer as the consideration for the promise offered by him, the performance of the act constitute acceptance. मतलब अगर जिसको ऑफर दिया गया है उस ऑफर में जो कंडीशन प्रपोजर ने रखी थी कि अगर आप ये कंडीशन पूरी कर दोगे तो उसको मैं अपनी acceptence समझ लूंगा। जैसा कि कहीं पर मान लीजिए कोई, अ, पार्किंग प्लेस है, उस पर, अ, कुछ कोई अदर पर्सन अपनी कार खड़ी करता है और एक पर्सन ने, कोई ए नाम का पर्सन है, उसने उस जहाँ पर पार्किंग को पर्सन संभालता है उसको जाकर के कहा कि मैं तुम्हें वो पर्सन जो उस जगह पर अपनी कार खड़ी करता है वो 2000 देता है, मैं तुम्हें 3000 रुपये दूंगा, मैं तुम्हें 3000 रुपये दूंगा, तुम मुझे ये जगह दे दो, ठीक है। तो उस पर्सन ने, अ, पहले तो सोचा और फिर उसने जो ए नाम का पर्सन जो अपनी कार खड़ी करना चाहता है उसने कहा कि अगर तुम ने कल उस सी नाम के पर्सन को, ए ने बी को कहा था, बी पार्किंग मैन था, ठीक है, जो पार्किंग संभालता था, और कोई सी नाम का पर्सन उस जगह पर कार खड़ी करता था जहां पर ए खड़ी करना चाहता था। तो ए ने बी को कहा कि यहाँ पर मैं कार खड़ी करना चाहता हूँ, ये प्लेस तुम्हें, तुम मुझे 3000 रुपये में दे दो, ठीक है। और इसने एक वहां पर कंडीशन रख दी उसकी acceptence को लेकर के बी की, कि अगर कल मैंने देखा कि वो सी की कार यहाँ पर खड़ी नहीं हुई है, अगर मैंने कल पूरे दिन देखा कि सी की कार यहाँ पर खड़ी नहीं हुई है, तो मैं ये समझ लूंगा कि उसको लेकर के तुम्हारी acceptence हो चुकी है और आगे से मैं यहाँ पर अपनी कार खड़ी कर लूंगा। तो ये एक तरह से यहाँ पर क्या हो गई, कंडीशन के थ्रू acceptence ले ली गई है। एक इंप्लाइड फॉर्म में उसने वहां पर उसकी acceptence ले ली कि वो उसके पास चल करके नहीं गया, बट बाय एक्शन जो उसको कंडीशन दी गई, जो करने को कहा गया ऑफर के बदले में, वो उसने कर दिया, तो it means उसकी वहां पर acceptence हो चुकी है, ठीक है। When a tradesman receive an order from a customer, इसका example, when a tradesman receive an order from a customer and executes the order by sending the goods, the customer's order for goods constitute the offer which has been accepted by the tradesman subsequently by sending the goods. It is a case of acceptance by conduct. कैसे? एक कोई कस्टमर है, सी नाम का कोई कस्टमर है, उसने ट्रेड्समैन को कोई ऑर्डर किया कोई गुड्स के लिए और उसने ऑफर की, उसने ऑफर किया। अब ये ट्रेड्समैन क्या करेगा, acceptence करेगा। अब acceptence तब कब, तब तक नहीं होगी जब तक कि वो उस, अ, गुड्स को उस तक डिलीवर नहीं कर देता। अब जैसे इसने तो ऑर्डर कर दिया तो इसने उसको ऑफर दे दिया कि मुझे ये चीज़ चाहिए। अब ये ट्रेड्समैन जो है वो उसको डिलीवर करके आएगा, तब जब वो उसको डिलीवर करने जाएगा वो अपना एक्शन पूरा कर देगा जिसके लिए उसको ऑफर दिया गया था, तब ये मान ली जाएगी कि उन दोनों के बीच में contract पूरा हो चुका है, ठीक है।
चलिए, ये था हमारा पॉइंट acceptence बाय कंडक्ट और इंप्लाइड acceptence. मतलब इस पॉइंट को तो हम कब से डिस्कस करते आ रहे हैं और इंप्लाइड वर्ड तो अब तक आपके माइंड में बैठ जाना चाहिए कि इंप्लाइड का मतलब क्या है, जिस, जिसमें acceptence या contract क्या हो जाता है, contract बन जाता है बाय एक्शंस बाय कंडक्ट, ठीक है। चलिए इसके आगे हम बात करते हैं। अब हमारा एक topic स्टार्ट होने वाला है, वो क्या है, next point, communication of offer and acceptance. इस पर हम बात करने वाले हैं। देखिए स्टूडेंट्स, अगर मॉड्यूल में देखें तो मॉड्यूल में ये स-, बहुत बड़ा topic है और इसमें बात वही की गई है जस्ट सिंपल वे के अंदर, ठीक है, बट एग्जाम्पल्स ज़्यादा हैं तो अपने इसको जस्ट रीड करेंगे, लेकिन उससे पहले अपने इस सारे topic को जनरल में समझ लेंगे, ठीक है, फिर उसके बाद अपने इस पर वर्क करेंगे। तो अभी आप मेरे साथ आइए और इस topic को समझने की ओर आगे बढ़िए। ये topic ना बहुत पेचीदा topic है, अगर हम डायरेक्ट इसको वहाँ से पढ़ेंगे तो हम नहीं समझ पाएंगे, तो इसको समझने के लिए ज़रूरी है कि हम एक बार इसको जनरल में सम-, समझ करके चलें, ठीक है। तो सबसे पहले topic का नेम लिखिए। Topic का जो नेम है वो है communication, communication and revocation, and revocation of offer, of offer and acceptance, and acceptance. अब देखिए कम्युनिकेशन कैसे होगा और रिवोकेशन कैसे होगा ऑफर का या acceptence का, हम इसको बहुत अच्छे से और जनरल में समझ लेंगे, बस आपके फोकस की ज़रूरत है। आप लोग फोकस करिएगा, मेरी बातों को बहुत ध्यान से सुनिएगा, नोटबुक और पेन अपने साथ रखिएगा, ठीक है। Topic ये समझना बहुत ज़रूरी है और मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ ये बाकी पॉइंट से बहुत ही पेचीदा पॉइंट है, ठीक है, और इसको समझना बहुत ही ज़रूरी है। <coughs> तो देखिए सबसे पहले कम्युनिकेशन तो आप जानते हैं कि कम्युनिकेशन ऑफर का सही तरीके से होना चाहिए, एब्सोल्यूट फॉर्म में होना चाहिए और acceptence भी एब्सोल्यूट फॉर्म में कम्युनिकेट होनी चाहिए। बट सर ये रिवोकेशन क्या है? देखो स्टूडेंट्स, रिवोकेशन होता है कि ऑफर को ख़त्म कर देना या acceptence को ख़त्म कर देना, ठीक है। अब सबसे पहले तो मेरे साथ ये नोट करिए कि रिवोकेशन के कारण क्या-क्या हो सकते हैं, ठीक है। तो एक हेडिंग डालिए रिवोकेशन ऑफ ऑफर और लैप्स ऑफ ऑफर, कि रिवोकेशन के या किसी भी ऑफर के ख़त्म होने के क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं। तो रिवोकेशन ऑफ ऑफर और lapse of offer, lapse of offer, ठीक है। तो इसमें कुछ रीजंस नोट करिए साथ में। सबसे पहले पॉइंट पर आप लिखिए, पॉइंट नंबर वन डाल करके लिखिएगा communication of notice, communication of notice Communication of notice of revocation, of revocation by the proposer, by the proposer to the other party, to the other party. मतलब पहला रिवोकेशन का ऑफर को ख़त्म करने का क्या रीज़न हो सकता है? ऑफर को ख़त्म करने का रीज़न हो सकता है कि अगर communication of notice of revocation, uh, proposer other party को भेज दे ऑफर देने के बाद में, तब वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट हमें क्या बताता है, by the lapse of time, by the lapse of time, by the lapse of time prescribed in, prescribed in such proposal for its acceptance. तो अगर आपको याद आ रहा हो तो जब हमने legal rules for valid acceptence पढ़ा था तो उसमें टाइम की भी एक बात की गई थी या नहीं की गई थी? बिल्कुल की गई थी, और कहा गया था कि acceptence किस में होनी चाहिए, एक प्रिस्क्राइब्ड टाइम में होनी चाहिए। अगर टाइम प्रिस्क्राइब किया गया तो उसी टाइम में होनी चाहिए, अदरवाइज रीजनेबल टाइम में होनी चाहिए। और अगर हमें कोई स्पेसिफिक टाइम दिया गया है कि जैसे बिग बाज़ार में कोई सेल चल रही हो, हमें कहा गया है कि ये सेल जो है वो तीन दिन तक चलेगी आने वाले, और हम तीन दिन के बाद जाते हैं वहाँ पर, तब क्या होगा, वो टाइम लैप्स हो, लैप हो जाएगा और हम उसको acceptence नहीं दे पाएंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, if no time, if no time is prescribed, if no time is so prescribed by the lapse of a reasonable time, by the lapse of a reasonable time without communication, without communication of the acceptance, without communication of the acceptance. Alright students, तो आप समझ पा रहे हैं यहाँ पर ऊपर एक प्रिस्क्राइब टाइम की बात की गई थी, ऊपर वाले पॉइंट में क्या बात की गई थी, प्रिस्क्राइब्ड टाइम की बात की गई थी, ठीक है, और नीचे वाले पॉइंट में बात की गई है रीजनेबल टाइम की। नीचे वाले पॉइंट में क्या बात की गई है, रीजनेबल टाइम की। और ऊपर कहा गया था कि अगर नोटिस ऑफ रिवोकेशन भेज दिया जाता है तो वो तो फिर प्रपोजर की तरफ से ही रिवोक हो गया, ठीक है। रिवोक का मतलब कैंसिल कर देना, रिवोकेशन कैंसिल कर देना, ठीक है। उसके बाद अब देखिए एक और रीजन इसके अंदर आता है, वो क्या है, by the death, by the death और इंसैनिटी, और insanity of the proposer, of the proposer, if the fact, if the fact of the death, if the fact of the death or insanity, or insanity comes to, comes to the knowledge, comes to the knowledge of the acceptor, of the acceptor before acceptance, before acceptance. तो ये कुछ रीजंस हैं। फोर्थ में हमें क्या मिल रहा है, अगर डेथ हो जाती है प्रपोजर की या प्रपोजर क्या हो जाता है, पागल हो जाता है, ठीक है, उस सिचुएशन में अगर इसकी नॉलेज, उसकी डेथ की या इंसैनिटी की नॉलेज जो है, अ, उसको हो जाती किसको, जिसने एक्सेप्टर को, जिसने प्रपोजल को एक्सेप्ट करना है, तो उस सिचुएशन में वो उस, उसको क्या कर सकता है, ऑफर को रिवोक कर सकता है। So these are the four reasons, uh, which creates revocation of offer. Okay, so let's move on next point. यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं वो बात हम कर रहे हैं किसके बारे में स्टूडेंट्स? टॉपिक हमारा पर्टिकुलरली चल रहा है communication and revocation of offer and acceptance की, दोनों की ही कम्युनिकेशन कैसे होनी चाहिए, दोनों का ही रिवोकेशन कैसे होना चाहिए। तो इसको हम बहुत ही ब्रीफ फॉर्म में बट बहुत ही अच्छे फॉर्म के अंदर समझने की कोशिश करेंगे विद एन एग्जाम्पल, ठीक है। So I want your concentration, uh, completely, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं आगे इसको समझने की ओर। तो अपने इन दोनों पॉइंट्स को एक ही एग्जाम्पल में समझ करके चलेंगे, ठीक है। चलिए यहां पर सबसे पहले देखिए, आपने कहानी तो सुनी होगी राज की और सिमरन की, सुनी है या नहीं सुनी है? बिल्कुल सुनी होगी राज और सिमरन की कहानी, ठीक है। एक राज नाम का लड़का है और एक सिमरन नाम की लड़की है। राज जो है वो सिमरन को पसंद करता है, राज क्या सिमरन को पसंद करता है। तो राज ने सिमरन को एक ऑफर भेजा, राज ने सिमरन को ऑफर भेजा। क्या ऑफर भेजा? अब आप जानते हैं कि ये हमारा जो contract act है वो कौन से ईयर का है, वो है 1872 का। और जिस टाइम का ये Contract है उस टाइम पे लेटर्स चला करते थे। उस टाइम पे क्या चला करते थे, उस टाइम पे आ, मतलब ये सारी टेक्नोलॉजी नहीं थी कि ईमेल वगैरह भेज करके हम उसको कर सकते हैं।
ठीक है, तो उस टाइम पे क्या चला करते थे, लेटर्स चला करते थे। ठीक है, अब देखिए दो चीज़ें हो सकती हैं, एक तो हम ऑफर या कम्युनिकेशन जो है वो कम्युनिकेट, सॉरी ऑफर और acceptence जो है वो कम्युनिकेट कर दें डायरेक्ट फेस टू फेस। भी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ और मेरे सामने जिससे मैं ऑफर दे रहा हूँ, जिससे acceptence ले रहा हूँ, दोनों पार्टीज आमने सामने हैं, तो किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है? टेल मी, कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है वहाँ पर? वहाँ कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी किसी भी तरह की, क्योंकि मैंने ऑफर दिया, उसको क्लियर कट ऑफर पहुँचा, उसने मुझे acceptence दी मेरे सामने ही और मैंने acceptence ले ली। ठीक है, वहाँ तो कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुई। प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट होगी? जहाँ पर कि कम्युनिकेट आमने सामने फेस टू फेस ना करके अदर वे से किया जाए, फॉर एग्जाम्पल लेटर से। ठीक है, लेटर से तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है, acceptence और ऑफर के टाइमिंग्स को ही लेकर के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। ठीक है, कैसे, चलिए देखते हैं आपने। अब सबसे पहले क्या, पहले ज़माने में क्या चला करते थे, हम उसी को लेकर के चलते हैं। पहले ज़माने में चला करते थे कबूतर। ठीक है, तो हमने यहाँ पर राज ने भेजा है, हम ले लेते हैं फॉर एग्जांपल इसको, अदरवाइज मत लेना कि सर ने हरा कबूतर कैसे बना दिया। तो राज ने भेजा था हरा कबूतर, राज ने कबूतर थोड़ा अच्छे वाला बनाते हैं हम, ठीक है, राज ने भेजा था हरा कबूतर, राज ने सिमरन को हरा कबूतर भेजा था। अरे कबूतर बनेगा भी कि नहीं बनेगा, लेट्स ट्राई। ओके, बन तो जाएगा, होप तो है। चलो जैसा भी बना, कबूतर बनाने की कोशिश की है। ठीक है, तो राज ने सिमरन को एक हरा कबूतर भेजा था, ठीक है, चिट्ठी दे करके उसके मुंह में, उसके मुंह में चिट्ठी दे करके राज ने सिमरन को एक कबूतर भेजा जिसके अंदर सिमरन के लिए एक ऑफर था। सिमरन के लिए क्या था, एक ऑफर था, और वो ऑफर क्या था, वो ऑफर ये था कि will you marry me, will you marry me. ठीक है, अब ये कबूतर चल पड़ा। ठीक है, अब उस कबूतर के बदले में सिमरन ने भी राज को क्या भेजा, एक कबूतर भेजा। सिमरन ने भी क्या भेजा, राज को एक कबूतर भेजा। ठीक है, अब ठीक बनेगा होपफुली। हम्म, उससे तो बेटर है, सिमरन वाला कबूतर ठीक है, है ना, बढ़िया बना है। तो सिमरन ने भी राज को एक कबूतर भेजा चिट्ठी दे करके उसके मुंह में, ठीक है, और उसने उसको जो कबूतर भेजा वो कबूतर किसके रिगार्डिंग था, उसके दिए हुए उसके दिए हुए ऑफर के रिगार्डिंग था और उसने अपनी acceptence भेजी थी कि I will marry you, I will marry you. ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर अभी तक जस्ट जनरल में चले हैं हम लोग कि राज ने एक ऑफर भेजा, राज की तरफ से ये ऑफर वाला कबूतर था और ये सिमरन की तरफ से acceptence वाला कबूतर था। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चंस क्या आते हैं? क्वेश्चंस ये क्रिएट होते हैं स्टूडेंट्स कि राज ने जब ऑफर भेजा सिमरन को तो वो ऑफर कब कम्युनिकेट हुआ माना जाएगा। अब मान लीजिए फॉर एग्जांपल यहां पर राज लिया हमने, राज ने वो ऑफर पोस्ट किया 10 तारीख को। कब किया? 10 तारीख को पोस्ट किया और वो जो ऑफर है उसने 10 तारीख को राज के पास से निकल गया वो ऑफर, कबूतर उड़ चुका, ठीक है, कबूतर उड़ गया, ठीक है। अब आते हैं हम सिमरन पर। अब सिमरन के पास वो जो उसके पोस्टल, उसके पास पोस्ट हो गया वो लेटर, कब? उसके पास वो लेटर पोस्ट हो गया 12 तारीख को, लेकिन अभी तक सिमरन के पास पहुंचा नहीं है, अभी तक सिमरन के पास पहुंचा नहीं है, वो वहां उसके लेटर बॉक्स में पहुंच गया है। अब वो सिमरन के पास पहुंचा कब? सिमरन ने जाकर के देखा 15 तारीख को कि यहाँ पर एक लेटर आया पड़ा है। अब वो सिमरन के पास आ गया और सिमरन ने वो लेटर पढ़ लिया। तो ये ऑफर का जो कम्युनिकेशन हुआ, ये ऑफर का जो कम्युनिकेशन हुआ ये कब हुआ? ऑफर का कम्युनिकेशन पूरा हुआ कब माना जाएगा? ऑफर का कम्युनिकेशन पूरा हुआ माना जाएगा 15 तारीख को। कब माना जाएगा? 15 तारीख को, जब क्या ऑफर विल कंप्लीट, यहां पर साथ में लिखते जाइएगा, offer will complete when letter reaches Simran, when letter reaches Simran. इसने पोस्ट किया था 10 तारीख को, पोस्ट किया था कब? 10 तारीख को, बट वो लेटर उसके लेटर बॉक्स में पहुंचा 12 तारीख को, बट उसको मिला कब और उसने पढ़ा कब? 15 तारीख को। तो वो 15 तारीख मानी जाएगी कि ऑफर जो है वो कंप्लीट हो गया किसकी तरफ से? राज की तरफ से। किसको? सिमरन को, ठीक है, राज की तरफ से सिमरन को, ठीक है। वो कबूतर उड़ा था 10 तारीख को, 12 तारीख को उसके घर के बाहर जा करके बैठ गया और 15 तारीख को सिमरन को पता चला कि यहाँ पर एक कबूतर बैठा है और उसने उससे लेटर लेकर के पढ़ लिया, ठीक है। अब उसके बाद सेकंड सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट हो जाती है, ठीक है, क्या कि अब देखिए कि इसने ऑफर कर दिया, ठीक है। अब ये सिंपल यहाँ पर थोड़ा डेट्स का जो झोल है उसको समझते हुए चले जाइएगा कि मतलब कौन सी डेट को कब, जब उसने पढ़ लिया ना लेटर उस टाइम पे जब उसके पास पहुंच गया सिमरन के, तब हमने माना है उसको कि हाँ वो उसको कम्युनिकेट हो चुका है, उसको कम्युनिकेट वो लेटर हो चुका है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट पर क्या होता है। नेक्स्ट पॉइंट पर सिमरन, सिमरन राज को अपनी एक्सेप्टेंस लिखती है, सिमरन राज को अपनी एक्सेप्टेंस लिखती है और वो एक्सेप्टेंस का कबूतर उड़ाती है। वहां से, वहां से क्या उड़ाती है, एक्सेप्टेंस का कबूतर। अब थोड़ा सा डेट्स के झोल को फिर समझते हुए चलिएगा। सिमरन ने एक्सेप्टेंस दी 16 तारीख को, सिमरन ने एक्सेप्टेंस दी 16 तारीख को और इसने कबूतर उड़ा दिया 16 तारीख को, इसने कबूतर छोड़ दिया, इसने कबूतर छोड़ दिया। अब राज की जो राज को जो एक्सेप्टेंस मिलनी थी वो पूरी हो गई कौन सी तारीख को, राज को एक्सेप्टेंस पूरी हो चुकी है 16 तारीख को। इस बात को थोड़ा सा समझते हुए चलिएगा, राज को जो एक्सेप्टेंस होनी थी वो हो चुकी है कौन सी तारीख को, 16 तारीख को, ठीक है। इवन दो 16 को लेटर उसने पोस्ट किया, लेटर राज के आ, मतलब पोस्ट लेटर बॉक्स में पहुंचा 18 को और राज को लेटर मिला 20 तारीख को, पर फिर भी राज की जो एक्सेप्टेंस पूरी हुई, राज उसकी एक्सेप्टेंस मिलने के बाद Contract में बंध चुका है कौन सी डेट को, 16 को। कौन सी डेट को, 16 को। यहां पर ना एक बहुत बड़ा झोल है डेट को लेकर के कि राज ने जब ऑफर भेजा, राज ने जब ऑफर भेजा तो एक्सेप्टेंस कब होगी, एक्सेप्टेंस तब होगी जब अदर पार्टी, ऑफर कब पूरा होगा, ऑफर तब पूरा होगा जब अदर पार्टी के हाथ में वो लेटर लग जाएगा, उसकी नॉलेज में वो लेटर आ जाएगा। बट एक्सेप्टेंस तब हो जाएगी जब वो लेटर पोस्ट कर दिया जाएगा। पोस्ट अदर पार्टी की तरफ से जो एक्सेप्टर है वो जब पोस्ट कर देगी लेटर को, पोस्ट करते ही कि ये, ये यहां पर सिमरन खड़ी है, सिमरन के हाथ में कबूतर है, ठीक है, और सिमरन ने कबूतर उड़ा दिया, सिमरन ने कबूतर उड़ा दिया और वो कबूतर उड़ चुका है, लेकिन राज के पास अभी तक नहीं पहुंचा है, लेकिन राज को एक्सेप्टेंस मिल चुकी है, राज Contract में बाउंड हो चुका है कि अब वो किसी और की तरफ देख नहीं सकता, कि अब वो किसी और को जाकर के ऑफर नहीं दे सकता। अब सिमरन को उसने ऑफर दे दिया, सिमरन की उसको एक्सेप्टेंस मिल चुकी है। जब सिमरन ने कबूतर उड़ा दिया एक्सेप्टेंस का, तो राज को उसकी एक्सेप्टेंस मिल चुकी है और अब वो किसी और को ऑफर नहीं दे सकता है। दूसरी बात, अब देखिए ये जो राज को एक्सेप्टेंस मिली वो तो मिली 16 तारीख को जब सिमरन ने कबूतर उड़ा दिया, लेकिन सिमरन की तरफ से एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होगी, जब वो 20 तारीख को राज के हाथ में लेटर मिल जाएगा। मतलब सर 16 तारीख को चाहे सिमरन ने कबूतर उड़ा दिया, लेकिन क्या सिमरन उसके लेटर उस तक पहुंचने से पहले उस Contract को, उस एक्सेप्टेंस को वापस ले सकती है? बिल्कुल स्टूडेंट्स, यही तो इसका सबसे बड़ा झोल है यही तो इसका सबसे बड़ा झोल है। बेचारा जो प्रपोजर है वो फंस जाता है। अगर उसने ऑफर भेज दिया और एक्सेप्टर ने उसको पोस्ट कर दिया acceptence को, तो वहां पर जो प्रपोजर है वो बंध जाता है कि अब वो किसी और को ऑफर नहीं दे सकता, चाहे उसके पास वो acceptence पहुंचे चाहे नहीं पहुंचे, बाय लेटर उसके पास पहुंचे चाहे नहीं पहुंचे, चाहे वो लेटर कहीं और ही निकल जाए, चाहे उस तक वो डिलीवर ही ना हो, राइट एड्रेस पे डिलीवर ना हो, लेकिन फिर भी वो जो प्रपोजर है वो वहां पर बाउंड हो जाता है उस ऑफर acceptence को लेकर के कि वो अब किसी और को ऑफर नहीं दे सकता है। यही तो इस Contract का लेटर वाले के अंदर सबसे बड़ा झोल है। लेकिन एक्सेप्टर जो है वो एक मतलब खुला पंछी है कि वो चाहे उसको अगर ये लगा कि हाँ उस तक डिलीवर नहीं हुआ है तो उसके पास पूरा राइट है कि वो अपनी acceptence को रिवोक कर सकता है, वापस ले सकता है। तो यहां पर हमने कहा कि राज का जो ऑफर है कब कंप्लीट होगा? राज का ऑफर तब कंप्लीट होगा जब व्हेन लेटर रीचेज सिमरन, जब सिमरन के पास लेटर पहुंच जाएगा, ठीक है। और acceptence कब कंप्लीट होगी? जब acceptence कब कंप्लीट होगी? अब acceptence कब कंप्लीट होगी बताओ? Acceptence विल कंप्लीट कब होगी acceptence कंप्लीट? जब वो लेटर किसके पास पहुंच जाएगा? राज के पास। When letter reaches Raj, when letter reaches Raj. किसकी तरफ से acceptence की बात कर रहे हैं हम लोग? सिमरन की तरफ से acceptence. राज की तरफ से जो acceptence, राज को जो acceptence मिली थी वो तभी मिल गई जब पोस्ट कर दिया गया लेटर। लेकिन सिमरन acceptence कब मानेगी? सिमरन ये सोच रही है ना कि अभी तक acceptence उसके पास नहीं पहुंची है, तो वो उस ऑफर को, उस acceptence को क्या कर सकती है? रिवोक कर सकती है। तो सिमरन की तरफ से acceptence कब कंप्लीट होगी? जब वो लेटर किसके पास पहुंच जाएगा? राज के पास पहुंच जाएगा। जब वो लेटर किसके पास पहुंच जाएगा? राज के पास पहुंच जाएगा। अब ऑफर स्टार्ट कब हुआ? Offer will start, offer start कब हुआ था? अब मान लो कि यहां पर ये राज खड़ा है और राज ने लेटर लिखा, राज ने लेटर लिखा, राज के एक हाथ में कबूतर है, ठीक है, और उसने कबूतर के मुंह में चिट्ठी डाली, उसने कबूतर को उड़ा दिया। अब जब कबूतर उड़ा ऑफर तभी स्टार्ट हो गया। जब कबूतर उड़ा ऑफर तभी स्टार्ट हो गया। व्हेन कबूतर, राज कबूतर, यहां पर हम इस तरह से लिखते हैं, व्हेन राज कबूतर फ्लाई, व्हेन राज कबूतर फ्लाई, जब राज का कबूतर उड़ पड़ा तब ऑफर स्टार्ट हो गया। और acceptence कब स्टार्ट हुई?
Acceptance will start, acceptance कब स्टार्ट हुई? जब अब, अब इधर से सिमरन ने एक, सिमरन ने अपने, अपने वाला कबूतर पकड़ रखा है, उसने लेटर लिखा acceptence का, कबूतर पकड़ा, मुंह में चिट्ठी डाली और कबूतर उड़ा दिया। अब राज के लिए वो acceptence कब स्टार्ट हो गई? राज के लिए वो acceptence कब स्टार्ट हो गई? व्हेन सिमरन्स कबूतर फ्लाई, व्हेन सिमरन्स कबूतर फ्लाई फॉर राज। ये acceptence जो है किसके लिए स्टार्ट हो गई? राज के लिए। जब सिमरन ने कबूतर उड़ा दिया तो राज के लिए क्या स्टार्ट हो गई? Acceptence स्टार्ट हो गई। लेकिन सिमरन के लिए acceptence कब कंप्लीट होगी? वो अपनी acceptence कब तक वापस ले सकती है? जब तक राज के पास वो acceptence का लेटर नहीं पहुंच जाता है, जब तक राज के पास acceptence का लेटर नहीं पहुंच जाता है। अब दूसरी बात आती है कि ये लेटर अपनी acceptence को या ऑफर को कब कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है, तो उस पर थोड़ा सा देखिएगा। अब देखिए यहां पर offer can be revoked, offer को कब कैंसिल किया जा सकता है? Offer can be revoked, offer can be revoked. तो कब तक किया जा सकता है ऑफर को रिवोक? अब राज ने उसको ऑफर भेजा था, ठीक है, अब सिमरन को वो ऑफर मिल गया, सिमरन ने वो ऑफर पढ़ लिया, ठीक है। अब राज जो है वो अपने ऑफर को तब तक वापस ले सकता है जब तक सिमरन अपना कबूतर नहीं उड़ाती। एक बात, राज के लिए acceptence कब स्टार्ट हो गई? जब सिमरन ने लेटर पोस्ट कर दिया ना, तो राज बाउंड हो गया वहां पर ऑफर में, तो राज वहां पर क्या हो गया? बाउंड हो गया। वो अब अपना ऑफर वापस नहीं ले सकता जब सिमरन ने पोस्ट कर दिया लेटर। लेकिन सिमरन के पोस्ट करने से पहले पहले राज अपने ऑफर को क्या ले सकता है? वापस ले सकता है। तो हम क्या कहेंगे, हम इसको बहुत ही जनरल लैंग्वेज में लिखते हैं, मेरे साथ थोड़ा सा फनी लैंग्वेज में लिखिएगा। जब तक, जब तक सिमरन का कबूतर उड़ता नहीं, जब तक सिमरन का कबूतर, कबूतर उड़ता नहीं, जब तक सिमरन का कबूतर उड़ता नहीं, तब तक राज अपने ऑफर को वापस ले सकता है, तब तक राज के पास हक है कि वो अपना ऑफर कैंसिल कर सकता है, ठीक है। अब acceptence कब तक कैंसिल की जा सकती है? Acceptance can be revoked, acceptance can be revoked कब तक की जा सकती है? Acceptence तब तक रिवॉक की जा सकती है जब तक, अब देखो acceptence किसने दी थी? सिमरन ने। सिमरन के पास पूरा राइट है ना कि वो acceptence को वापस ले सकती है। तो जब तक राज के पास उसका भेजा हुआ कबूतर लेटर लेके नहीं पहुंच जाता तब तक सिमरन के पास पूरा राइट है, उतने टाइम तक वो अपने एक्सेप्टेंस को कैंसिल कर सकती है। लेकिन जब जैसे ही सिमरन का कबूतर उड़ पड़ा, राज का पूरा राइट खत्म ऑफर को वापस लेने का। राज के पास ऑफर को कैंसिल करने का राइट तब तक ही है जब तक सिमरन कबूतर उड़ाती नहीं। जैसे ही सिमरन ने कबूतर उड़ाया, राज का ऑफर को कैंसिल करने का राइट खत्म। लेकिन सिमरन का एक्सेप्टेंस को कैंसिल करने का राइट कब तक रहेगा? जब तक सिमरन का उड़ाया हुआ कबूतर राज के पास पहुंच नहीं जाता। बड़ा बड़ा बुरा झोल है ये, ऑफरर के लिए तो बहुत ही बुरी बात है, ठीक है ना। एक्सेप्टर जो है, जो ऑफरी है, वो तो मजे करता है, भाई तेरे पास कबूतर नहीं पहुंचा, मेरे पास पूरा हक है, चार दिन तक नहीं पहुंचेगा ना तेरे पास कबूतर तो भी मैं कैंसिल कर सकता हूं अपनी एक्सेप्टेंस, पर तू नहीं कर सकता है। जैसे मैंने कबूतर उड़ाया तू बंध जाएगा, ठीक है। तो एक्सेप्टेंस कब तक रिवोक की जा सकती है? जब तक सिमरन का कबूतर राज तक नहीं पहुंचता, राज तक नहीं पहुंचता। बहुत ही जनरल में आपको यह कंसेप्ट समझाने की कोशिश की है, ठीक है। तो इसको एक बार दोबारा से सुन लीजिए कि क्या-क्या इसके अंदर पॉइंट्स हैं। पॉइंट्स ऐसा है कि राज नाम का एक लड़का है, उसने सिमरन को ऑफर दिया विल यू मैरी मी, उसने कबूतर उड़ाया, उसने कबूतर उड़ाया और ऑफर भेज दिया। अब राज का ऑफर कब कंप्लीट होगा? जब सिमरन के पास वो कबूतर पहुंच जाएगा, वो लेटर उसके पास पहुंच जाएगा। और सिमरन ने एक्सेप्टेंस दी, वो एक्सेप्टेंस राज की तरफ से कब हो जाएगी? राज को कब एक्सेप्टेंस मिल जाएगी? जैसे ही सिमरन कबूतर उड़ा देगी, राज को एक्सेप्टेंस मिल गई, चाहे उसके पास पहुंचे नहीं पहुंचे डजेंट मैटर, राज के पास कबूतर पहुंचे नहीं पहुंचे डजेंट मैटर, जैसे ही सिमरन ने कबूतर उड़ा दिया राज को एक्सेप्टेंस हो गई। अब राज बाउंड हो गया, अब राज ऑफर को वापस नहीं ले सकता। लेकिन सिमरन की एक्सेप्टेंस तब तक पूरी नहीं होगी जब तक कबूतर राज के पास नहीं पहुंचता। सिमरन तब तक उस एक्सेप्टेंस को कैंसिल कर सकती है, सिमरन तब तक उस एक्सेप्टेंस को कैंसिल कर सकती है, ठीक है। यही सारा यहां पर कंसेप्ट है स्टूडेंट्स कि ऑफर कब स्टार्ट होगा, एक्सेप्टेंस कब स्टार्ट होगी, ऑफर को कब रिवोक किया जा सकता है, एक्सेप्टेंस को कब रिवोक किया जा सकता है, और एक्चुअल कम्युनिकेशन कब होगा, एक्चुअल कम्युनिकेशन कब होगा, ठीक है। हमने इस कंसेप्ट को आज की क्लास में जनरल में डिस्कस किया है, कौन सा वाला, communication and revocation of offer and acceptance. इसको थोड़ा सा और हम लेकर के चलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर, और नेक्स्ट क्लास में अपने कोशिश करेंगे कि थोड़े अलग से केसेस डिस्कस कर पाएं।
ठीक है। तो इसी टॉपिक को अभी कंटिन्यू करना है नेक्स्ट क्लास में भी, क्योंकि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको कुछ अलग वे से और मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। होप यही करता हूं कि जितना अभी तक समझाया उतना आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए, जितना आपको समझाया उतना आप अच्छे से रिवाइज कीजिए, इसको थोड़ा सा मॉड्यूल से पढ़िए कि जो बातें मैंने आपको बोली हैं वो मॉड्यूल में किस लैंग्वेज में लिखी हुई हैं, ठीक है। और अपने मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, पढ़ाई कीजिए और सबका नाम रोशन कीजिए। Take care, good bye, God bless you, thank you so much.